आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Growth and inheritance is the result of. पूछा गया है कि ग्रोथ और inheritance किस चीज़ का रिजल्ट होता है। तो अगर हम लोग ग्रोथ को कंसिडर करते हैं तो ग्रोथ का मतलब होता है कि यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन डिवीजन दिखाई देता है, जहाँ पे सेल नंबर जो है वो इंक्रीज होता है two to four, four to eight, eight to sixteen इस तरीके से। तो यहाँ पे जो डिवीजन होता है ये बेसिकली माइटोसिस से टेक प्लेस करता है। लेकिन वहीं पे अगर inheritance का बात किया जाए तो inheritance जो होते हैं ये रिडक्शन डिवीजन से पॉसिबल होते हैं, जहाँ पे गैमेट फॉर्मेशन के लिए क्या होता है कि जो यहाँ पे, अ, टू एन सेल्स रहते हैं क्रोमोसोम, वो यहाँ पे रिड्यूस होके N number of chromosome form करते हैं। तो यही रिडक्शन डिवीजन को हम लोग मियोसिस हिसाब से कंसिडर करते हैं और माइटोसिस मियोसिस मिला के ही यहाँ पे ग्रोथ और inheritance जो है वो डिफरेंट इंडिविजुअल्स में पाए जाते हैं। तो इसी हिसाब से अगर देखा जाए तो जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा both the mitosis and meiosis, जिसकी वजह से हम लोग यहाँ पे थर्ड ऑप्शन बोथ को टिक कर लेंगे, जो कि इस रेस्पेक्ट में करेक्ट हो जाएगा। और किसी भी एक चीज़ को हम लोग नेग्लेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि जितना ज़्यादा मियोसिस इंपॉर्टेंट है उतना ही ज़्यादा यहाँ पे माइटोसिस भी इम्पोर्टेंट होता है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।